नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajesh Sharma और आपका हमारे YouTube channel में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुंह के छाले और जीभ के छाले के घरेलू इलाज के बारे में। आज के वीडियो में हम आठ प्रकार के घरेलू इलाज बताएंगे। इनमें से जो भी इलाज आपको सूट करता हो, घरेलू उपाय सूट करता हो, आपकी फिजिकल कंडीशन अलग हो सकती है, उसके अनुसार आप इनको यूज़ कर सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। मुलेठी का काढ़ा बनाकर व ठंडा करके और छान कर दिन में तीन से चार बार कुल्ला करने पर, गरारा करने पर मुंह के छाले और जीभ के छाले ठीक हो जाते हैं। हरे धनिया का रस मुंह के छालों पर लगाने से और सूखे धनिए को पानी में उबाल कर उस पानी को छान करके ठंडा करके उससे गरारा करने से मुंह और जीभ जीभ के छाले ठीक होते हैं। शहद को पानी में मिलाकर कुल्ला करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। इलायची चूर्ण को शहद में मिलाकर छालों पर लगाने से और लाल टपकाने से छाले ठीक होते हैं। चमेली की पत्तियां चबाने से मुंह के छाले ठीक होते हैं। अमरूद की पत्तियों को उबाल कर कुल्ला करने से गला और जीभ साफ होता है और मुंह के छाले ठीक होते हैं। हल्दी को पानी में डालकर कुछ देर रख दें। इस पानी को छान कर इससे कुल्ला करने से मुंह के और जीभ के छाले ठीक होते हैं। मिश्री की डली, इलायची या गोंद की डली को पूरे दिन भर चूसते रहने से भी मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे मुंह के छाले और जीभ के छाले दूर करने के कुछ घरेलू उपाय। दोस्तों, इसके बारे में अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट्स भी कर सकते हैं और जो उपाय आपकी फिजिकल कंडीशन को सूट कर सकता है वो उपाय कर सकते हैं। अगर आपको एक से दो दिन में आराम नहीं मिल रहा है तो डॉक्टर के पास भी जाने से संकोच नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में कुछ और कारण हो सकता है मुंह के अल्सर का होने का। धन्यवाद।